Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class seventh geography chapter six natural vegetations and wildlife के कुछ क्वेश्चन आंसर्स। आज इस वीडियो में हम अपने कुछ इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा कहता है कि which are the two factors on which growth of vegetation mostly dependent, यानी कि कौन से ऐसे दो हमारे कारण हैं, फैक्टर हैं जिनकी वजह से क्या होता है हमारे जो वेजिटेशंस होते हैं, यानी कि हमारी जो वनस्पतियां होती हैं, हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं, उनकी ग्रोथ में उन उनका जब और ज़्यादा जब वो खिलते हैं फूलते हैं तो उस वो किस चीज़ पे ज़्यादातर डिपेंड करते हैं, कौन से ऐसे फैक्टर हैं उन पे जब हमारी वेजिटेशन की ग्रोथ जो है उन पर डिपेंड करती है। तो the growth of vegetations depend on two factor. तो यहाँ कहता है कि जो हमारी ग्रोथ है, वेजिटेशन की जो ग्रोथ है वो डिपेंड करती है दो फैक्टर्स पे, ठीक है। पहला होता है हमारा temperature and second is moisture, यानी कि पहला हमारा तापमान हो गया, ठीक है, उस पर्टिकुलर जगह का कैसा टेम्परेचर है, कैसा तापमान है, and second one is moisture, यानी कि उस पर्टिकुलर जगह पे किस तरह की नमी है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, हमारा नेचुरल जो वेजिटेशन होता है यानी कि वनस्पतियां पेड़ पौधे होते हैं वो ग्रो करती है उसके अकॉर्डिंग। फिर सेकंड क्वेश्चन हमारा कहता है कि which are the three broad categories of natural vegetation, यानी कि तीन ऐसी कौन सी कैटेगरी है जो हमारे नेचुरल मीन्स हमारे जो प्राकृतिक वनस्पतियां हैं, ठीक है, उनको किन तीन पार्ट्स में ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। तो natural vegetation is divided into three categories, इनको तीन कैटेगरीज में, थ्री ब्रॉड कैटेगरीज में हमारी प्राकृतिक वनस्पतियों को विभाजित कर दिया गया है, डिवाइड कर दिया गया है। पहला होता है हमारा फॉरेस्ट, सेकंड होता है हमारा ग्रासलैंड, तीसरा होता है श्रब। यानी कि पहला हमारा जंगल हो गया, फॉरेस्ट हो गया, ठीक है। Then second हमारा हो गया ग्रासलैंड, ठीक है, यानी कि हमारी जो घास स्थल होती है वो हो गया हमारा क्या नाम है, ग्रासलैंड। Then उसके बाद तीसरा हमारा होता है नेचुरल वेजिटेशन का श्रब्स, यानी कि जो हमारी झाड़ियां होती हैं, ठीक है, वो हमारी कहलाती हैं श्रब्स। तो ये तीन हो गए, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड एंड श्रब्स। तो फॉरेस्ट में जब हमारे नेचुरल वेजिटेशन को बांटा गया है, यानी कि प्राकृतिक वनस्पतियों को फॉरेस्ट में बांटा गया है, तो क्या कहता है कि where rainfall and temperatures are plentiful for plant growth, यानी कि उस जगह पे, उस जंगल में, फॉरेस्ट में क्या होता है कि जो रेनफॉल होता है यानी कि जो बारिश होती है और वहाँ का जो टेम्परेचर होता है, वहाँ का जो वातावरण होता है, तापमान होता है, वो भरपूर होता है। प्लांटिफुल होता है यानी कि भरपूर होता है किसी भी प्लांट के ग्रोथ के लिए, यानी कि प्लांट को बड़ा होने के लिए जिस अमाउंट में पानी चाहिए, जिस अमाउंट में उसको जैसा टेम्परेचर चाहिए यानी तापमान चाहिए, वो वहाँ पे भरपूर पाया जाता है। कहाँ पे? फॉरेस्ट में, ठीक है। Then second is grassland, यानी plant that grow in region of moderate rainfall, यानी कि वो प्लांट्स वो प्लांट्स उस पर्टिकुलर जगह पे ग्रो करते हैं, बढ़ते हैं जहाँ पे क्या होता है कि मॉडरेट रेनफॉल होता है, यानी कि मतलब सामान्य होता है, ठीक है, जितना उसको चाहिए उसके अकॉर्डिंग होता है। मध्यम वर्षा यानी कह लीजिए कि मतलब बीच का, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, वो नॉर्मल होता है, मॉडरेट होता है, बीच का होता है, तो इसको कहते हैं मध्यम वर्षा, ठीक है। तो ग्रासलैंड उस पर्टिकुलर जगह पे ग्रो करता है, वहां पे घास उगती है उस जमीन पे जहाँ पे हमारी मॉडरेट रेनफॉल होती है, यानी कि जहाँ पे मध्यम वर्षा होती है, ठीक है। फिर कहता है श्रब्स, यानी plants that grow in dry region. Shrubs झाड़ियाँ, ये प्लांट जो होता है उन जगहों पे बढ़ता है, उन जगहों पे पैदा होता है, ग्रो होता है जहाँ पे रेगिस्तान होता है, ड्राई रीजन मतलब सूखी, मतलब ड्राई रहते हैं रीजन, पूरा क्षेत्र जो रहेगा वो सूखा रहेगा, ठीक है, ड्राई रीजन रहेगा, वहां पे आपको झाड़ियां हैं ये सब मिलती हैं। Then third question हमारा कहता है कि name the two hardwood trees commonly found in tropical evergreen forest. दो ऐसे हमारी दृढ़ लकड़ियों के पेड़ का नाम बताना है। हार्डवुड ट्री मीन्स कि जो हमारी कठोर लकड़ी होती है उनके पेड़ के नाम बताने हैं, जो हमारे ज़्यादातर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में मिलता है, यानी कि हमारे जो सदाबहार वन है, एवरग्रीन फॉरेस्ट है, सदाबहार वन, वहाँ के ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में हमको ऐसी कौन सी दो हार्डवुड ट्रीज हैं जो ज़्यादातर हमें मिलती हैं। तो दो जो हमारी हार्डवुड ट्रीज हैं, यानी कि हमारी जो दृढ़ लकड़ियों के पेड़ हैं जो हमें ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में मिलते हैं, तो वो कौन कौन से हैं? आंसर कहता है कि two hardwood trees commonly found in, जो हमारे दो हार्डवुड ट्रीज हैं वो हमको फाउंड होते हैं यानी हमें मिलते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में, वो कौन कौन से होते हैं? रोजवुड एंड महोगनी, ठीक है। दो ऐसे वुड्स होते हैं हमारे, कौन से? शीशम के। रोजवुड यानी शीशम का पेड़ और महोगनी, यानी हमारी इसको हम महोगनी वृक्ष कहते हैं। ये दोनों पेड़ की जो लकड़ियां होती हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, कठोर होती हैं, ठीक है, और ये हमारे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाई जाती हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि in which part of the world, कि हमारे कौन से पार्ट में, दुनिया के कौन से, वर्ल्ड के कौन से पार्ट में are tropical deciduous forest found. हमारा जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट है यानी कि हमारे जो पतझड़ी वन है, ठीक है, वो कहाँ पाए जाते हैं, कौन से वर्ल्ड के, कौन से दुनिया के हिस्से में पाए जाते हैं हमारे जो पतझड़ी वन होते हैं ट्रॉपिकल के। तो ये कहता है कि tropical deciduous forest also known as the monsoon forest. In forest को हम मॉनसून फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं। Are found in region, ये हमें उन क्षेत्रों में मिलते हैं that experience seasonal changes, जिन जिन क्षेत्रों को एक्सपीरियंस है मतलब अनुभव है सीजनल चेंजेस का, यानी कि जो मौसम की बदलाव होती है, सीजनल चेंजेस होती हैं, उसका उन्हें अनुभव है उस क्षेत्र को, ठीक है, वो हमारा कहलाता है मॉनसून फॉरेस्ट। इसलिए हम अपने ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट को भी मॉनसून फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं। These area includes, ये क्या करता है, ये क्षेत्र जो होते हैं, ये जो एरिया होते हैं वो क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं India, Northern Australia and America, ठीक है। ये किन किन से हमारे कौन कौन से वर्ल्ड के पार्ट में होते हैं, इंडिया में, नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में और अमेरिका में, ठीक है। तो वर्ल्ड के इन भाग में हमको अपना ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट यानी कि मॉनसून फॉरेस्ट हमें देखने को मिलता है या वहीं पे पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि in which climate condition are citrus fruit cultivated. सबसे पहले सिट्रस फूड क्या होता है? सिट्रस फूड यानी वो फूड, वो फ्रूट होता है, वो फल होता है जो खट्टा होता है, जिसमें सिट्रस की मात्रा होती है, यानी कि खट्टापन होता है। तो ये बोल रहा है कि कौन सा ऐसा क्लाइमेट होता है, कौन सी ऐसी क्लाइमेट का कंडीशन होता है, तापमान होता है जब जो है ये खट्टे वाले फल माने कि सिट्रस वाले फ्रूट जो है वो उनकी खेती की जाती है, यानी कल्टीवेटेड होता है वो। तो सिट्रस फ्रूट्स are grown, हमारे जो खट्टे फल होते हैं, फ्रूट होते हैं, ये ग्रो करते हैं in region mark for hot, वो रीजन में, उन क्षेत्रों में जो रीजन मार्क किया गया है गर्मी के लिए, ड्राई समर के लिए और हल्की रेन के लिए, हल्की मिल्ड रेनी विंटर माने हल्की ठंडी वाली जो बारिश होती है वो वाली रीजन के लिए ये पर्टिकुलर क्षेत्र को, रीजन को मार्क किया गया है। उसी एरिया में आपको सिट्रस फूड जो है वो आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि जहाँ पे हल्की बरसात सर्दी वाली होती है, गर्मी होती है और ड्राई समर होता है, ठीक है, रूखा गर्मी होता है, तो उन एरियाज में ही हमको सिट्रस फ्रूट मिलता है। उसी एरिया में सिट्रस फ्रूट जो है वो ग्रो होता है, ठीक है, पाया जाता है। These citrus fruits involve, ये सारे सिट्रस फ्रूट जो होते हैं वो इन्वॉल्व क्या क्या करते हैं, ऑरेंज हो गया, फिग्स हो गया, ऑलिव्स हो गए, ग्रेप्स हो गए, ये सारे जो होते हैं हमारे खट्टे फल होते हैं जो हमारे उन क्षेत्रों में पाया जाता है जो हमारी क्या नाम है गर्म क्षेत्र होते हैं और ड्राई समर होता है और साथ साथ मध्यम वर्षा वाला ठंडा जो होता है वहाँ पे ये पाया जाता है, ठीक है। जैसे इसको हम बेसिकली क्या कहते हैं, ज़्यादातर ये मेडिटेरियन वेजिटेशन में पाया जाता है, यानी आभ्यंतरिक वनस्पतियों में ये हमारा पाया जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि mention the use of coniferous forest, यानी कि शकुंधारी वन। कॉन्फेरस फॉरेस्ट यानी हम इसे क्या कहते हैं, शकुनधारी, शकुनधारी वन, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि इसकी यूजेस बताने हैं, इसका इस्तेमाल क्या है, कॉन्फेरस फॉरेस्ट का, शकुंधरी वन का क्या यूज है। The soft wood evergreen trees, जो हमारी नरम लकड़ियां होती हैं, ठीक है, एवरग्रीन ट्रीज होती हैं जो हरियाली वाली हरी भरी ट्री पेड़ होते हैं हमारे, जिसकी लकड़ियां जो होती हैं वो नरम होती हैं। That grow in the coniferous forest, वो लकड़ियां वो पेड़ जो होते हैं वो हमारे शकुनधारी वन में ही ग्रो करते हैं, बढ़ते हैं, पाए जाते हैं। यानी कि उन एवरग्रीन ट्रीज जो होते हैं, जो सॉफ्ट लकड़ियों वाले होते हैं, वो हमारे इसी कॉन्फेरस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। Are use for making a match box, जिन लकड़ियों का यूज किया जाता है मैचिस की डिब्बी बनाने में, मैच बॉक्स बनाने में, ठीक है, पैकिंग बॉक्स बनाने में, यानी कि आप किसी चीज़ को पैक करने के लिए जो बॉक्स यूज़ करते हो वो मैच बॉक्स बनाने में लिए, तो ये लकड़ियों का इस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। They are also use for making pulp, इन लकड़ियों का यूज़ पल्प बनाने के लिए भी किया जाता है, जिस पल्प का यूज़ करके क्या किया जाता है, which is use to manufacture a paper and newsprint. उस पल्प का यूज़ करके हम क्या करते हैं, पेपर बनाते हैं यानी कागज बनाते हैं, और जो भी न्यूज़ प्रिंट्स होते हैं वो सब बनाते हैं। तो इसलिए हमारा कॉन्फेरस फॉरेस्ट का यूज़ है, क्योंकि उस लकड़ियों का, उस नरम लकड़ियों का इस्तेमाल हम क्या करते हैं, किसी भी तरीके के बॉक्स को बनाने के लिए करते हैं, या फिर उनके पल्प से अपने पेपर या न्यूज़ प्रिंट को बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि in which part of the world is seasonal grass land found. कौन सा हमारी दुनिया का हिस्सा है जहाँ पे सीजनली यानी मौसमी जो हमारा घास स्थल होता है, ग्रास लैंड होता है, वो हमें मिलता है, यानी कि हम वहाँ पे किस ऐसे जगह पर घास स्थल खोजते हैं। तो seasonal grass land can be found, जो हमारे सीजनल ग्रास लैंड होते हैं यानी कि हमारे जो मौसमी घास स्थल होते हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, हम उसको वहाँ खोजते हैं in the mid latitudinal zone, यानी कि हमारा जो मिड लैटिट्यूडनल क्षेत्र है, ठीक है, बीच का जो हमारा लैटिट्यूडनल क्षेत्र है वहाँ पे, and in the interior part of the continent, यानी कि हमारी महाद्वीप के अंदरी भाग में हमें इस तरह का सीजनल घास स्थल यानी मौसमी घास स्थल हमें पाया जाता है या हम उसे वहाँ पर देखते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है टिक the correct answer. पहला क्वेश्चन है mosses and lichen are found in, जो काई होती है और जो लीचन होता है ये किन जगहों पे मिलता है। तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला दिया है डेजर्ट वेजिटेशन, यानी कि जहाँ रेगिस्तान है वहाँ पे रेगिस्तान की वनस्पतियों में ऐसा देखने को मिलता है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी कि हमारी जो ट्रॉपिकल की जो हमारी एवरग्रीन फॉरेस्ट है यानी सदाबहार वन है वहाँ पे आपको देखने को मिलता है, या फिर टुंड्रा वेजिटेशन में। तो हमारा आंसर हो जाएगा क्या, टुंड्रा वेजिटेशन, जहाँ पे आपको क्या होता है, आपको ये घास और काई और ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं या आप उसको उस जगह पर पर्टिकुलर जगह पर खोज पाते हो। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है thorny bushes are found in, यानी कि जो कटीली चुभने वाली जो झाड़ियां होती हैं वो हमें कहाँ मिलती हैं, hot and humid tropical climate, या फिर hot and dry climate, dry desert climate, या कोल्ड पोलर क्लाइमेट, यानी कि गर्म और ह्यूमिड वाले ट्रॉपिकल वातावरण में, या फिर गर्म या रूखे डेजर्ट के क्लाइमेट में, या फिर ठंडी पोलर वाले मौसम में क्लाइमेट में। तो आंसर हो जाएगा हमारा hot and dry desert climate में हमको कटीली झाड़ियाँ देखने को मिलती हैं या वहाँ पे हमको ये चीज़ें कटीली झाड़ियाँ पाई जाती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि इन ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, जो हमारा सदाबहार वन है ट्रॉपिकल का, one of the common animal is, वहाँ पे सबसे कॉमन एनिमल कौन सा है जो हर जगह पाया जाता है। तो ऑप्शन है हमारा मंकी, जिराफ एंड टीक। तो हमारा मंकी जो होगा वो हर जगह हर तरह के फॉरेस्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। तो monkey is our common animal जो हमारे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि one important variety of coniferous food, कौन सी ऐसी बहुत महत्वपूर्ण वैरायटी है हमारे कॉन्फेरस फॉरेस्ट की, यानी कि हमारे शकुनधारी वन की। तो ऑप्शन दिए हुए हैं रोज वुड यानी कि शीशम, ठीक है। फिर दिया हुआ है ऑप्शन पाइन का, एंड then दिया है टीक का। तो pine is a important variety, यानी कि हमारी महत्वपूर्ण वैरायटी कौन सी है, पाइन है, जो हमारे कॉन्फेरस फॉरेस्ट में यानी शकुनधारी फॉरेस्ट में मिलता है। और भी हमारी जो होती हैं चीर और सिदार, ये भी दो जो होते हैं हमारे एक इम्पॉर्टेंट वैरायटी होते हैं कॉन्फेरस फॉरेस्ट में। इस इन लोगों का मतलब पाइन का, चीर का और चिदार का ट्री आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि steppe grassland is found in steppe grassland, यानी कि जो हमारे यानी कि जो हमारा घास स्थान से यानी हमारी जो घास स्थल होती है उसका मैदान हमें कहाँ आ, मिलता है, कहाँ हम उसको खोजते हैं, कहाँ पाया जाता है। तो ऑप्शन दिए हुए हमारा South Africa, Australia and Central Asia. तो हमारा सेंट्रल एशिया में जो है वो आपको स्टीपी ग्रासलैंड यानी घास स्थल का मैदान जो है वो आप वहाँ पे वहाँ पे जो है घास स्थल का मैदान जो है वो पाया जाता है, ठीक है। Next question is match the following. पहला तो हमारा जो पहला है वो वॉलरस है, यानी कि हमारा जो पोलर एनिमल। फिर उसके बाद सेकंड हमारा कहता है कि चिदार, यानी कि ये एक जो होता है हमारा चिदार जो होता है वो हमारा सॉफ्टवुड ट्री होता है, यानी कि हमारा ये एक कॉन्फेरस फॉरेस्ट में पाया जाता है, ठीक है। ये एक नरम लकड़ियों का जो पेड़ होता है उसे हम चिदार कहते हैं। Then olives, olives क्या होता है, ये खट्टा फल होता है, यानी कि एक सिट्रस फूड होता है, ठीक है, जो हमारा मेडिटेरियन वेजिटेशन में पाया जाता है। एलिफेंट क्या है, एक एनिमल है हमारे ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट का, यानी कि हमारे जो ट्रॉपिकल में रहने वाले जितने भी पतझड़ी वन होते हैं वहाँ पे हमारे एलिफेंट भी जो है वो एक जानवर है जो पाया जाता है। फिर आता है कैंपूस। कैंपूस क्या है, ये हमारे ट्रॉपिकल ग्रासलैंड ब्राज़ील में पाया जाता है, ठीक है। Then उसके बाद डाउन्स यानी the temperature grassland in Australia, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मैचिट।
फिर next question is give reason. यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं जिनका आपको कारण बताना है कि क्यों ऐसा है। तो पहला क्वेश्चन कहता है कि the animal in polar region have a thick fur and thick skin. जो पोलर रीजन होता है यानी ठंडा क्षेत्र जो होता है, जहाँ बर्फीला जगह होता है, वहाँ के जितने भी जानवर होते हैं उनकी जो फरे होती हैं, उनके जो बाल होते हैं वो काफ़ी मोटे होते हैं और उनकी जो स्किन होती है, उनकी जो चमड़ी होती है वो भी काफ़ी थिक होती है। तो ऐसा क्यों है? तो animal in the polar region, जो जानवर हमारे उस बर्फीले क्षेत्र में होते हैं उनके पास have a thick फर, उनके पास मो, जो मोटी आ, उनका जो घना बाल होता है और उनकी चमड़ी जो होती है वो भी मोटी होती है। So as to protect themselves, ताकि वो खुद को सुरक्षित कर सके, अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके from the cold climate condition, यानी कि ठंडे वातावरण से परिस्थिति जो उनकी होती है, कंडीशन जो होती है वो ठंडी वाली, जो पोलर में बर्फ़ होते हैं तो उसकी वजह से ठंडी जगह पर रहने की वजह से वो खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए वो क्या करते हैं, इसलिए उनका जो बाल होता है वो भी काफ़ी घना होता है और मोटा होता है, स्किन भी उनकी मोटी होती है, चमड़ी भी उनकी मोटी होती है, ताकि वो खुद को बचा सके उस ठंडी से। These region has a limited natural vegetation due to its cold climate. वो क्षेत्र पोलर रीजन वाला क्षेत्र जो है वहाँ पे बहुत ही लिमिटेड जो है वो बहुत कम ही जो है वहाँ पे आ, प्राकृतिक वनस्पतियाँ हैं, प्राकृतिक पेड़ पौधे हैं। उसका कारण ये है क्योंकि वहाँ की जो ठंडी तापमान है, ठंडा मौसम है, उसके हिसाब से हर पेड़ वहाँ पे सरवाइव नहीं कर पाता, रह नहीं पाता, वो मुरझा जाता है या जम जाता है और वो फिर पूरी तरीके से टूट के गिर जाता है। इसलिए बहुत रेयर ही वहाँ पे नेचुरल वेजिटेशन है, पेड़ पौधे हैं प्राकृतिक ठंडे क्षेत्र में, पोलर रीजन में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि tropical deciduous tree shed their leaves in dry season. जो हमारे ट्रॉपिकल पतझड़ी वन होते हैं, यानी ट्रॉपिकल के जितने भी पतझड़ वन होते हैं, वो अपनी पत्तियों को ड्राई सीजन में यानी रूखे मौसम में क्यों अपने सारी पत्तियों को वो क्या करते हैं, गिरा देते हैं। ठीक है, अपने से क्या कर देते हैं, अपने स्टेम से, अपनी लकड़ियों से क्या करते हैं, गिरा देते हैं। तो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो हमारा पतझड़ी वन होता है ट्रॉपिकल का, वो हमको in large part of India are found in large part of India, हमारे इंडिया के लार्ज पार्ट में पाया जाता है। नॉर्दर्न पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया, हमारे नॉर्दर्न पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया के पार्ट में पाया जाता है, और अमेरिका, इन तीनों जगह पे हमारे जितने भी वन पतझड़ी वन होते हैं वो हमको आ, मतलब ये पाए जाते हैं।
Such area experience seasonal changes, क्योंकि ये एरिया, ये क्षेत्र जो होता है वो हमारे मौसमी बदलाव का अनुभव रखता है, सीजनल चेंजेस का अनुभव रखता है। And hence the tropical deciduous trees, इसकी वजह से क्या होता है, जो ट्रॉपिकल हमारे पतझड़ी वन होते हैं, पेड़ होते हैं, शीट there वो अपने पत्तियों को गिरा देते हैं उन रूखे सीजन में, रूखे मौसम में, टू सेव वाटर, ताकि वो पानी को सुरक्षित कर सके, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है the type and thickness of vegetation. आपको बताना है कि क्या प्रकार हैं और क्यों हमारा जो वेजिटेशन है, पेड़ पौधे जो हैं वो थिक होते हैं, मोटे होते हैं जब हमारी वेजिटेशन चेंजेस होती है, यानी पेड़ पौधे की चेंजेस होती है फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरह के आपको पेड़ पौधे क्यों देखने को मिलते हैं, अलग अलग उनकी थिकनेस क्यों होती है, मोटाई क्यों होती है, ठीक है। तो the type and thickness of vegetation, ये जो प्रकार और जो थिकनेस होती है वेजिटेशन की वो अलग अलग जगह पर चेंज इसलिए होती है place to place because of the change in climate condition, क्योंकि उस जगह का क्लाइमेट जो है, जो मौसम है, वो भी क्या होता है, चेंज होता है। तो एज पर कंडीशन, जैसा कंडीशन होती है उस अकॉर्डिंग जो है वहाँ का पेड़ पौधा होता है। ठंडी जगहों पे जो पेड़ पाए जाते हैं वो गर्म गर्म वाले जगहों पे नहीं पाए जाएंगे, जो डेजर्ट वाले एरिया में पाए जाते हैं वो आपके ठंडी जगहों पे नहीं पाए जाएंगे, ठीक है। तो यही कहता है कि because of the changes in in climate condition, land form and temperature and moisture, माने कि जो चेंजेस है हमारे वातावरण के परिस्थिति में, ज़मीन में, कि किस तरीके का ज़मीन है, किस तरह का लैंड फॉर्म है, वहाँ का तापमान कैसा है, टेम्परेचर क्या है, वातावरण कैसा है, ठीक है, और वहाँ की नमी कैसी है, मॉइस्चर कैसी है, उसके अकॉर्डिंग ही वेजिटेशन की थिकनेस होती है और प्रकार होता है। तो different types of plants and animal can survive in different of vegetation, इसलिए अलग अलग तरीके के जानवर और पेड़ पौधे जो हैं वो अलग अलग जगहों पे अलग अलग वेजिटेशन में सर्वाइव करते हैं, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन हमारा कहता है कि collect a picture and photograph of forest and grass land of different parts of the world. आपको क्या करना है, पिक्चर कलेक्ट करना है और अलग अलग जंगलों की, और आपको क्या करना है कि जंगलों की और ग्रासलैंड की फ़ोटोज़ को लगाना है अलग अलग पार्ट के जो वर्ल्ड में पाई जाती हैं। Write one sentence below each picture, her picture के नीचे आपको एक सेंटेंस लिखना है। तो पहला होता है हमारा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी कि हमारा जो सदाबहार वन है उसके बारे में। तो these forest are found in the region, ये फॉरेस्ट जो होता है वो हमें उन क्षेत्रों में मिलता है जो नियर the equator होते हैं, हमारी इक्वेटर के करीब होते हैं, and close to the tropic, हमारे ट्रॉपिक्स के काफ़ी करीब होते हैं। These region are hot and receive a heavy rainfall, ये क्षेत्र जो होते हैं काफ़ी गर्म होते हैं और यहाँ पे भरपूर बारिश होती है बहुत ज़्यादा थ्रू आउट the year, पूरे साल भर। These trees do not shed their leaves all together, ये सारे पेड़ जो होते हैं वो एक साथ अपनी पूरी पत्तियों को नहीं गिराते हैं, ठीक है, इसलिए इनका नाम ट्रॉपिकल सदाबहार वन हमेशा एवरग्रीन होता है, इसलिए इसको सदा सदाबहार वन के नाम से जाना जाता है। दूसरा होता है हमारा ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, यानी कि हमारा जो ट्रॉपिकल में जो हमारे पतझड़ी वन होते हैं वो। तो these forest are the monsoon forest, ये फॉरेस्ट ये जंग ये जो जंगल होता है वो क्या होता है हमारा मॉनसून फॉरेस्ट होता है, ठीक है, मौसमी जंगल होता है जो फाउंड होता है हमें मैंने हम पाया जाता है कहाँ पे, लार्ज पार्ट ऑफ इंडिया में, इंडिया के लार्ज पार्ट में, और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया और सेंट्रल अमेरिका अमेरिका के पार्ट में जो है ये हमारा ये डेसिडियस फॉरेस्ट पाया जाता है। Tree shed their leaves in dry season, ये रूखे सीजन में क्या करती हैं, अपनी सारी पत्तियों को झाड़ देती हैं, गिरा देती हैं, ठीक है, इसलिए इनका नाम पतझड़ी वन कहते हैं। फिर टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, ठीक है, तो जो हमारा तीसरा है वो क्या है, समशी समशीतोष्ण सदाबहार वन, यानी टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो these forest are commonly found along the eastern margin of the continent, ये जंगल जो है हमको ज़्यादातर जो है वो ईस्टर्न मार्जिन, कॉन्टिनेंट के जो हमारे महाद्वीप के जो ईस्ट वाला मार्जिन होता है वहाँ पे पाया जाता है। And comprise of both hard and softwood tree, ये क्या करता है खुद में कठोर और नरम दोनों लकड़ियों को खुद में शामिल करता है। और यहाँ पे हमें ओक, पाइन इस तरह के जो है वो पेड़ पाए जाते हैं हमारे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में, ठीक है। आपको इलेक्ट्रिपस भी जो है, नीलगिरी का पेड़ जो है वो यहीं पे मिलता है। फिर हमारा होता है लास्ट ग्रासलैंड, यानी कि ग्रासलैंड क्या है, जो हमारा घास स्थल है। तो grassland area in which the vegetation is dominated by a nearly continuous cover of the grasses. Grassland यानी घास स्थल वो क्षेत्र है जहाँ पे जितने भी पेड़ पौधे होते हैं वो क्या होते हैं, वो पास में जो है कॉन्टिन्यूअस वो पूरा एरिया जो होता है वो घासों से भरा हुआ होता है। ग्रासलैंड अकर इन एनवायरनमेंट, जो हमारा घास स्थल होता है वो उस वातावरण में आ, मतलब उगता है जहाँ पर conducive to the growth of these planet, जिस जगह पे वो ग्रोथ किया जा सकता है। Of these plant cover but not to that of a taller plant, ये पूरा क्षेत्र जो है वो घास से भर जाता है, पर ये बाकी पेड़ों की तरह बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होते, ये तीन से चार मीटर तक ग्रोथ करते हैं। पर्टिकुलरली ट्रीज एंड श्रब, मतलब कि कोई एक पेड़ या फिर किसी एक श्रब्स की तरह, मतलब कि झाड़ की तरह जो है वो, वो ये जो हमारे पेड़ होते हैं, घास होते हैं, वो पर्टिकुलर वैसे नहीं होते, उनकी तरह लंबे नहीं होते हैं, पर ये पूरे जितने भी एरिया होता है उसको कवर कर लेता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि make a collage for a rain forest, grassland and coniferous forest. आपको एक कोलाज बनाना है जिसमें आप रेन फॉरेस्ट के जो घास स्थल होते हैं, ग्रासलैंड होते हैं उनका, और एक हमारे कॉन्फेरस फॉरेस्ट का, ठीक है, यहाँ यानी कि सकुंदरी वन का आपको वो बनाना है, कोलाज बनाना है। तो ये आप अपने से ही कर सकते हो, फोटो लेकर के आप उसको बना सकते हो। Next question is in the crossword table given below. यहाँ पे क्रॉसवर्ड टेबल दिया हुआ है जिसमें कुछ वर्ड्स छुपे हुए हैं। They are all about vegetation. ये पूरा का पूरा वेजिटेशन माने पेड़ पौधों और वाइल्ड लाइफ पे ही बेस है, हमारे वन जीवन पे। And are to be found horizontally, और ये हमको हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों तरीके से हमको फाउंड होते हैं, मिलते हैं। To have been work out for you, work in pair with a friend. आप इस पे काम करो अपने फ्रेंड्स के साथ पेयर बना के। तो ये आपको पजल दिया हुआ है, आपको इसमें से ही क्या करना है, पूरा आपको बनाना है। जैसे देखो आप ये यहाँ पे आपको टुंड्रा देखने को मिलेगा, आपको जेब्रा देखने को मिलेगा, हॉर्स देखने को मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से आपको इस पूरे पजल में जो है वो खोजना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या है। चीर है देखिए यहाँ पे, कैंपस है, ठीक है, पाइन है। उसके बाद आपको यहाँ पे वेल देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको पूरा क्या होगा, इसमें से आपको खोजना पड़ेगा कि किस तरीके से आपको पूरा यहाँ पे पजल दिया होगा, सारा वेजिटेशन और इन सब चीज़ों से रिलेटेड है। यहाँ देखिए आपका लीचेन है, मोसेस है यहाँ पे आपका। तो इसी तरीके से बहुत सारा इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, आपको ये खोजना पड़ेगा। फिर बैम्बू है आपका, ठीक है। तो ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। I hope कि आपको चैप्टर समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी क्वेरीज होती है, कोई भी दिक्कत होती है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And thank you so much.